अस्सलाम वालेकुम welcome to let's cook with passion. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी Eggless French Toast की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये आप केले या बनाना से बना सकते हैं। ये Banana french toast बनाने की रेसिपी है। इसे आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बहुत फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है, या फिर आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी के साथ ही ये हेल्दी भी है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Banana french toast. इसके लिए मैंने यहाँ दो पके हुए केले लिए हैं। तो सबसे पहले हमें केले का छिलका उतार लेना है इस तरह से, और इसे हमें एक मिक्सी के जार में डाल लेना है क्योंकि हमें इसे पीसना है। तो इस तरह से आप हाथों से तोड़ लें या इसको कट करके भी डाल सकते हैं पीसेस में। तो अब इसके बाद मैं इसमें शक्कर ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ दो टेबलस्पून शक्कर का यूज़ किया है। अगर आपके केले मीठे हैं तो आप उस हिसाब से शक्कर को घटा बढ़ा भी सकते हैं उसकी मिठास के अकॉर्डिंग। एक चौथाई चम्मच इसमें दालचीनी का पाउडर भी डाल देंगे। और आधा कप मैंने ये नॉर्मल टेम्परेचर का पका हुआ दूध है वो लिया है, वो भी इसमें डाल देंगे। और अब हमें इसका रनी कंसिस्टेंसी का एक पेस्ट बनाना है। ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए वरना वो अच्छे से पकेगा नहीं। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। तो इसे मैंने एक फ़्लैट डिश या आप कोई प्लेट या बोल भी ले सकते हैं जिसमें ईज़िली जो है ब्रेड को हम डिप कर सकें दोनों साइड से। तो इसलिए मैंने यहाँ ये चपटी डिश का यूज़ किया है। अब हम ब्रेड स्लाइसेस ले लेंगे। तो आप होल व्हीट या ब्राउन ब्रेड कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ नॉर्मल सैंडविच ब्रेड का यूज़ किया है। अब इसके एक एक पीस को हमें इस तरह से इसमें डिप कर लेना है दोनों साइड से। तो ये बैटर आप बहुत गाढ़ा ना बनाएं वरना ये अच्छा नहीं बनेगा। तो इतना बस इसकी थिकनेस होनी चाहिए। हल्का सा डिप करेंगे। और इधर एक पैन गरम होने के लिए मैंने रख दिया था। इसमें हम पहले थोड़ा बटर लगा लेंगे। चाहे तो आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं और डायरेक्टली ब्रेड को हमें इस पर डाल देना है। और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे पकाना है, ना ही लो पर पकाएंगे ना हाई पर। हाई फ्लेम पर ये जल भी सकता है। अब जब ये एक साइड से पक जाएगा तब हम इसे पलट देंगे। तो ये देखिए इसमें हल्का सा कलर आना शुरू हो गया है। और थोड़ा सा बटर मैं और डाल रही हूँ ताकि ये दूसरी साइड भी अच्छे से सिक जाए। तो इस तरह से हमें इसे दोनों साइड अच्छा गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है। तो अब देखिए इसमें बहुत अच्छा सा कलर आ गया है दोनों साइड पे। हमारा Banana french toast बिल्कुल रेडी है। तो इसे आप फ्रेश फ्रूट्स के साथ सर्व करें अपनी पसंद के, जो भी आपको फ्रूट्स पसंद हो। तो इस तरह से आप भी एक बार ये Banana french toast बनाकर ज़रूर देखें, बहुत ही टेस्टी लगता है ये, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है। इसी तरह की और भी रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को विज़िट कर सकते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे।
मुझे अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।